सुप्रिम कोर्ट के फैसले से LGBT कम्यूनिटी काफी आस लगा हुए थे लेकिन जो फैसला आया है उसे सुनने के बाद थोड़ी कुछी और बहुत जादा गम इस समाज में है हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है इंदर और उनके साथ ही उनसे बात करते हैं इंदर मैं आ करने के लिए फिर अपने पार्टनर के साथ में जैसे आप लोग सब लोग रहते हैं वैसे हम लोग साथ में निकले बट होप्स नहीं हा रहे है विल्फाइट अगैन विकर हम लोग हमारी जो लाइफ की जैनी चालू होती है ना इस LGBT परसन भी फाइट फ्रम दो बिगने में अलब स्टार्टिंग से ही हम कोई चीज के लिए फाइट करना बढ़ता है पहले अपने आपको समझदी के लिए फाइट करना पड़ता है अपने अपने फ्रेंट सर्कल में उनको समझाने के लिए और यह जो अवर्डिक्त आया है I think कही ना कही हमनों को था कि शायद हो जा चलना है सबके साथ में आगे बढ़ना है तो फिर आप कितनी सोच कि जाके पीछे जाकर आपसे जाना चाहूंगा कि आप आपका क्या कहना जिस तरह का फैसला है सो ओविसली निराशा जनक है और बट लाइक है कि होप नहीं हादनी है और सीजी आए की बहुत सारी बाते थी जिससे हम लोग भी सहमत थे इनिशली जब सारी चीज़े चल रही थी एक एक करके सब चारो लोग उन्हें अपना जज्जमेंट दिया सब्सक्राइब कर दो बट लिए खार दोल्ट रही थी आफ और समवेर दीप दाउन लग रहा था कि अलग रहा था कि अलग सब्सक्राइब कोई चेंजिस नहीं होते है एक वो हिए भूरे रेक्शनी मिलेगा इस बाकी प्रोबलम का कुछ एक शलूशन मिलेगा मैं अब आप से आपकी कहानी जाना चाहता हूं, आप कहां से हैं, आप कहां से, एक एक कर अपनी कहानी बताई है। मैं तो मुंबए से हूं, बॉर्न बॉर्ट पियर, रूट्स MP से है, और I think 2010 में मैंने इंडिया का फर्स्ट गेस्टोर खोला था, तो तब से I was very out, and because Salina Jitli थुरी close friend रही है, तो इसकी चक्कर में, मतलब वो हर बार गेराइप के लिए जाती थी धरना करने, तो हम साथ में जा बैंगलोर गया था अपने स्टोर को प्राइड के लिए, स्टोर के प्रमोटिशन के लिए, तब में महापर इनको मिला थे, वह भी यह बैंगलोर जॉब करते थे, तो उस बात को भी नहीं नहीं करके अदिल अभी 11 साल हो गया है, तो 11 सालों से आप लोग साथ में हैं, आप कि आपका बैगराउंड क्या है, घर का बैगराउंड क्या है, आपकी जब पहली मुलाकात हुई इन से, तब क्या फिलिंग थी? तो मैं पेशे से सौफ़र इंजिनियर हूँ, वी आम वोगिंग इन सौफ़र चुपिंग कंपनी, आपकी बाद इनके पूरा बेस बामबे और इनके बाद बाद आपको मालूम होगा कि हम लोग के लिए जगे शिफ्ट करना इस वरी इसी, तो बाद इनके बाद इनके सो मेरे लिए कापी एजी था टू शिफ्ट टू बामबे, जब मिले तो बहुत अच्छी बात यह थी कि हम दोनों लोग अपनी लाइफ में सेम पेज पे थे, हम दोनों लोग वर लुकिंग तो सेटल डाउन, हम दोनों लोग पार्टनर्शिप डूण रहे थे, कंपानिशि लिए कि हाँ, ओके आगे अभी नेक्स्ट स्टेप पे जाते हैं, से था कि वो बैंगलोर में बांब रहे हैं, फिछे मेने के बाद यह बांबे शिफ्ट होगे अपने जॉब को लेके, फिर देरे करके साथ मेरेने लगे, फैमिली इंट्रेक्शन हुआ, अब दोनों फैमिल और इजी होता हमारे लिए, और इसे बहुत सारे पेरेंस हैं, उनके लिए अपने बच्चों को समझना, उनको और खुल के सपोर्ट करने में थोड़ी और हेल्प होती है, पेरेंस का जिक्रे किया, किसी देखिए सबसे पहले तो आज जो यंग बच्चे होते, उन्हें पता क्या क्या चुन होती हूं का अपको समय का? And I think बहुत जितना डिफिकल्ट रहा है, उतना ही मुझे स्ट्रॉंग करते गया है, कि मैं को जितने भी लोगों ने जो जो सताया था, जो जो मेने साहा है, वो मुझे मेरा स्ट्रॉंग बिल्ड होते जा रहा था, कि मैं इसको और फाइट अच्छे से कर सकता हूं, देखो आ रहा है हमेता ही आतला है, ऑर तो इसके लिए है कि मुझे में है मां के बात कर रहा हूं, पर मेरे जानिसे काफी बच्चे है, जो अभी के जन्रिशन में भी वह उततना ही प्राब्लम सेफोट कर रहा हैं, पर उनके पास में वह नहीं है. आके बात करने का तो इसके लिए अगर हम लोग करें तो में भी अभी भी अगर आज नहीं आया यहां वाडिक्ट हमारे लिए फीचर में आएगा पर वो में भी हम लोग तब तक और बुड़े हो जाएंगे तो वो हमारे आने वाले जनरेशन के लिए हल्प हो जाएगा हम जरिया बन सकते हैं किसी और के लाइफ में कुछ चीजें चेंज कर पाने का है या कुछ उनको हेल्प करताने का तो क्यों नहीं है लखनों से हैं तो देखे मुंबई में होने के बाद जबीने स्ट्रगल इतना कीश करना पड़ा है लखनों में उस समय क्या परिस्तितियां में मुझे और मेरी बेहनों को पढ़ाया और इस काबिल बनाया कि आप अपने इंफॉर्म देजिजिएंस खुद ले सको और मेरा सेल्फ दिसकवरी का जर्नी कॉलेज से शुरू हुआ अच्छली में मेरा बहुत क्लोस फ्रेंड अभी क्लोस फ्रेंड है उस ताइम पे मैं को अच्छे से नहीं जानता था and he was from the community and he was out and open back then in college लखनों की बात ते रहा है नहीं, this is college in Manipal, I did my engineering from Manipal, so his name is Tushar and I had like a कुछ 5-6 गंटे तक हम लोगों ने विस्तार में बात किया है and उसने मुझे बहुत सारी चीज़े बताए कि gender और sexuality के बीच में difference क्या होता है, how is it a spectrum and then उसने बोला कि तुम इसकी बार में पढ़ो, जरूरी नहीं है कि तुम्हारा inclination अगर किसी तरफ है तुम्हें लगता है तुम वैसे हो, तुम पहले पढ़ो खुद को, खुद को समझो, you come out to yourself first, then तुम अपने friends को, family को come out, so जो come out की journey होती है, जो सब लोग बोलता है कि, कि आप come out कर रहे हैं और आपको अपने बारे में बताना है, आपको पहले अपने अंदर से come out होना चाहिए, you should be comfortable in your own skin and when you learn that and that's the journey of liberation आपका शुरू होता है, आपसे जाना चाहेंगे, जो love at first sight का जिक्र होता है, तो क्या जब आप पहली बार बैंगलोर में मिले थे, क्या वो आपको bonding लगी थी पहली बार दूसरे को देखने के बाद, या पी दीरे-दीरे डिसकोर होता गया कि आप दोने एक दूसर करी थी कैसे होता कमेड़ी क्या होता है, तो मुझे पूचा कि तुम्हें क्या लगता है कि इन में से तुमको कौन सा लड़का तुमारे जैसा है जो तुमको पसंदाएगा, तो मैंने रैंडब्ली आशिष को पांट किया और तभी पता नहीं था कि ये आशिष है या कुछ तो मैंने बोला कि he is my type, like you know maybe if I get a chance I can talk to him आसा करके और आज हम लोग आप आपने जैसे ही इन नहीं का अंदोरे डालने तापका है अभी I don't know, ये मेरे सामने नहीं हो रहा था तो I don't know कि पीक पीचे क्या बात हो रही थी अभी जो बोलें ये वो मनना पड़ेगा बहुत लमबा समय होता है, कई दफे हमदिखते हैं, और रिष्टे होते हैं, कितने समय तक, रिष्टे बहुत कम कम तूटिकते हैं दोर हैं, अण्य վब एसे मिंपलों का पयार किस्ते से जमा होता गया, या बड़े होते गया होगा है जब किसी को भी LGBT कुपल बोलते हैं, उनको सेक्स समझ में आता है, कि इन लोग को सेक्स तक ही नहीं था, इनके बाद में इनका रिलेशन नहीं चलता, पर हम तो सिफ 11-12 साल की बात करें, हमारे और फ्रेंट सर्कल में जो 20-22 साल वाले भी हैं, तो ऐसे काफी कुपल्स हैं, जो आते वे देखा हैं, जाते वे देखा हैं, फिर से आते वे देखा हैं, तो हम लोग ने लिटरली धर्ना किया हैं, सब कुछ किया हैं, तो हम लोग ने बहुत कुछ बहुत क्लोसली देखा हैं, मुश्किल समय में आप इने समालते थे इने, मुश्किल समय जब जैसे कई बार लगा था कि कामया भी मिल रही, कई बार ऐसा हुआ कि नहीं, कामया भी नहीं मिली और संगर्श करना पड़ेगा, उसमें किस तरह से अपने एक दूसरे को संभाएगा? I think it's as, as any other couple. I think, जैसे किसी भी couple में, you take up roles, like sometimes the wife in the relationship is taking the role of, you know, coping up and helping the husband or the other partners doing it, it's the same thing. You just take out gender out of the equation, it's the same thing, it's just considerate as humans. Let's start there. तो हर एक अगर उससे कुछ जॉब में इशुज है या मुझे कुछ जॉब में इशुज है या मैं में ट्रबल विट संथिंग या वो ट्रबल देमेंटली तो भी अंडरस्टाइंड इच अदर बेरी क्लोज लिए फिर सवाल मेरा आप दोने से जाना चाहूंगा आप चुनक इसके लिए तो हम लोग हैं आपर कि हम लोग फाइट कर रहे हैं कि उनको थोड़ा से लाइफ इसी हो जाए हेल्प की अगर जरूरत है तो इस इजली अवेलिबल लिटरली केश्व सुरी फांडिशन जो लाली ने चालू किया है यह दन सच अ गुड जॉब कि मतलब लिटरली मेंटल इश्यूज है या फिर उनको जॉब की जरूरत है या फिर कुछ अब्यूज हुआ है एडुकेश सपोर्ट चाहिए तो वो काफी तरीके से हेल्प करते हैं यह एक और्गनेजिशन का नाम लेरा से काफी सारे है लड़ाई के लिए लबी लड़ाई के लिए तया है वी वो बॉन्ट फ्रेडी बात करने के लिए तो यह है आशीश और इंदर इनका कहना है कि वो लबी